सिक्षा, अनुशाशन, नैतिकता, मूल्य, इमानदारी जैसे नैतिक शब्दों का पाट पढ़ाने वाला मद्यपदेश का स्कूल सिक्षा विभाग खुद ही किसी नैतिक मूल्य का पालन नहीं करता है सुनने में थोड़ा सा करवा लगेगा लेकिन सच्चाई यही है और वो इसलिए क्योंकि मद्यपदेश का स्कूल सिक्षा विभाग हाई कोट से भी नहीं डड़ता हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि हाई कोट की अब मानना के 49 मामले तो अकेले इंदौर खंड़पीट में ही पैंडिंग है जबलपूर हाई कोट तक जाएंगे तो यहां कड़ा बढ़ कर 200 के पार चला जाएगा 220 क्योंकि 10,000 से ज़्यादा केंड़ेट्स ने स्कूल सिक्षा विभाग के खिलाफ अलग अलग याचिकाएं लगा रखी है MPH कोट जबलपूर में अकेले भर्ती परिक्षाओं से जुड़े विभादों को लेकर 10,000 केंड़ेट्स ने 200 से ज़्यादा याचिकाएं लगा के रखी हुई है इन याचिकाओं के लगने से सबसे बड़ा नुकसान सरकार का हो रहा है क्योंकि सरकार पर लगातार आर्थिक बोज बढ़ रहा है बाब जुदिस के मद्यपदेश का सिक्षा विभाग ना जाने कौन सी नीद में सोया हुआ है कि उठने को तयार नहीं है सबसे पहले उन मामलों की बात करते हैं जो भरती से जुड़े हुए है सब जानते हैं कि 2018 के बाद जो भी भरती सिक्षा विभाग के तहत हुई उनमें कोई ना कोई पेंच फसा कहीं किसी को नौकरी नहीं मिली तो कहीं आरक्षण के नियमों का पालन नहीं हुआ तो कहीं नियम ही इतने पेचीदा थे कि विभाग ही उनमें उलचकर रह गया उचमाद में सिक्षक भरती 2018 के 848 CWS उमिद्वारों को 45 दिनों में भरती देने का आदेश दिया गया था आदेश का पालन नहीं होने पर नई भरती पर हाई कोड ने रोक लगा दी जिम्मदार अधिकारियों की लापरवाई का नतीजा ये हुआ कि 7,591 पदों पर वर्ग एक की नई भरती पर रोक लगा दी गई और विभाग का डबल स्टेंडर्ड देखिए कि विभाग ने सिंगल बेंच के आदेश को डबल बेंच में चैलेंज कर दिया और मामला उलज गया और ऐसा नहीं है कि सिब भरती परिक्षाओं के उमिद्वार ही सिक्षा विभाग से परिशान है काम करके रिटार्ड हो चुके करमचारी और जो काम कर रहे हैं वो करमचारी भी सिक्षा विभाग से काफी परिशान है क्योंकि अवमानना के जारतर मामले सिक्षकों के द्वारा समयमान, वेतनमान, प्रमोशन, निलंबन, बहाल करने के मामले बाद में नौकरी नहीं मिलने के मामले, बाहाल होने पर निलंबन अवधी का पैसा नहीं दी जाने के मामले, ऐसे कई मामले हैं जो कोट में या चिकाय लगाई गई हैं जिनने लेकर कोट सुनवाई कर रहा है लेकिन विभाग इन आदेशों का पालन नहीं करता जो की हाई नतीजा प्रमुक्स अचिव आयुक के खिलाफ सिक्षकों ने अवमानना के मामले लगा कर रखे हुए हैं और ये तो सिर्फ सिक्षा विभाग का हाल है बाकी के जो सरकार विभाग हैं वो भी काफी पीछे नहीं है 29 दूसरे विभाग तो ऐसे हैं जिनके खिलाफ कंटेंप के मामले अभी भी कोट में चल रहे हैं और अवमानना के ज्यादातर मामले विभागों में काम करने वाले तीसरे और चौतिश रेनी के कर्मचारियों ने लगा कर रखे हुए हैं अब इनी सबको लेकर सरकार का सिर्दर लगातार बढ़ रहा है स्कूल सिक्षा विभाग दांकारी मांगी जा रही है यानि पहले खुद ही गलबड़ी करो और फिर खुद ही उसे ठीक करने की कोशिश करो अपडेट्स के लिए आप बने रहिए दासूत्र के साथ नमस्कार